जै हिन दोस्तों कैसे हैं आप आप सभी का हमारे यूटूब चैनल कनेक्ट्टू एक्जाम पर स्वागत है हम आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे अपनी तैयारी में लगे होंगे ठीक है देखें हम अमारे पीछे लिखा है आप लोगों के लिए प्रीवेस एओर के मॉक टेस्ट चल रहे हैं जो कि बहुत ही बहतरीन तरीके से लिया जा रहा है आप लोग सारे मॉक टेस्ट को अटेंड करिए और यकीन मानिए आपकी तयारी बहतर से बहतर होती चली जाएगी ठीक है ज्यादा आपका समय नहीं जो भी confusion होगा आप हमारे comment box में दीजिएगा हम आपकी confusion को और बढ़ियां से समझाने का प्रयास करते रहेंगी ऐसे ही आपनी तयारी कोई दम बहतर बनाते चलेंगे चलेंगे पहला question हमारा क्या आ गया है पहला question हमें दिया गया है कि निमने में से कौन से संख्या 9 और 11 दो 9 को आपके जाते हैं 9 को बिभाजता करियों क्याता है जीए और 11 का क्या हो गया है POL • 11 यह RA Hills了 तो नौसे विभाजता की नियम के लिए पहले हम चीक लिए पहले हम चार नौ यह नौ हो गया दो तीन दो पांच एक च्छा यह बन रहा है हमारा च्छा तो देखे यह तो नहीं होगा आफशन सी तो बिल्कुल भी नहीं होगा इस तरीके से हम आगे चलते हैं देखे 720 नौ 8 99 यह हो सकता है यहां पे देखे 8 , 9 यह भी हमारा हो सकता है आट लौ 9 9 नौ 9 आठेग 9 दीक इन 3 नर्व में से हो सकते हैं 9 का विभाज नौ के विभास तक नियम तो फालो कर रहे हैं वह हमारा answer हो जाएगा क्योंकि यह तीन संख्यान नौ से कट रही है और हम 11 के लिए चेक करते हैं क्या होता है अल्टरनेट चेक करते हैं अल्टरनेट चेक करने के लिए देखिए 7,2,9,9,1,10 यहां से देखिए कितना आ रहा है 10 आ रहा है ठीक है यह देखिए 10 और यहां पर अल्टरनेट चेक करेंगे 7,2,9,9,8,17 कितना रहा है 17 इंका अंतर देखिए कितना हो रहा है इंका अंतर हो रहा है 7 जो की 11 से नहीं कटेगा तो हमारा option number A भी गलत हो जाएगा इसी तरीके से देखिए B को देखते हैं क्या होता अल्टरनेट एक में 0 का add करेंगे तो 1 हो जाएगा और 8,8,9 हो जाएगा और यहां पर 9 का 0 से add करेंगे तो 9 हो जाएगा तो देखिए यहां पर alternate करने के बाद क्या रहा है 0 आ जा रहा है अल्टरनेट को add कर रहे तो हमारा 9 में से 9 जाएगा तो 0 हमें क्या लाना था 0 या 11 का multiple तो हमारा यह हो यह हमारा answer होगा क्योंकि हमें 9 और 11 9 से तो यह already cut रहा था 11 से भी यह cut रहा है तो यह हमारा answer होगा मैं आगे check करने की जुरूत नहीं है आप check करेंगे तो यहां पर दे जो की 11 से नहीं गटेगा तो हमारा डी भी गलत हो जाएगा इस तरीके से हम answer देंगी अगला देखिए अगला question क्या कहा है कि 171, 172, 173 को 17 से विभाजित करने पर प्राफ शेस्पल ग्यांद किजिए इस तरीके के reminder theorem आब लोग पढ़े होंगे reminder theorem कैसे कैसे निकलता है देख तुम इसमें अलग अलग से विहां करके विजिक कर लेंगी सतरा से वह बात इंगी तो इहां पर कितना बचे गा Имेट्रीक यहँं पर सक्टश का गप देंगे तो हम आप grease कुछा है यहां-ई-पो और digestion निगरी दिएगा इंक है पमारा बचे कर आगे फिश Ci侯 यहां-इन, स पूछा गया था, answer number कौन सा होगा, answer D, ठीक है, देखें, ये practice से चल रहा है, हम आसा करते हैं कि आप लोग आईए, आगे से पढ़ चुके होंगी, ठीक है, तो हम आप लोग की practice करा रहे हैं, तो जो भी थोड़ा सा आप भूले भटके होंगे, वो clear होता चला जाएगा, अगल आपको पहले फिर गुड़ा, फिर जोल, फिर घटाना, तो देखें, यहां पर छोटा question कहां पर है, यहां पर 3 और 3 कितना हो जाएगा, 6, यहां पर यह बनेगा, 6 बनेगा, 6 में 6 का भाग देंगे, तो बनेगा कितना, 1, ठीक है, उसके बाद यहां पर 3 है, 3 में से जाएग 1 कितना मचेगा, 2, 2 का गुड़ा कितने कि में होगा, 3 में, 3 में, 2, 3, 6 बनेगा, यहां पर मचेगा, 6, बाद में कितना है, plus 3, 6 plus 3, 6 plus 3, 6 plus 3 कितना होता है, 9, यही मारा answer होगा, ठीक है, जो भी, जो question आसान हो, उसको थोड़ा सा, फास्ट और एकूरेसी के साथ करते, आगे 15, 15 में से 12 जाएगा, तो मचेगा, 3, यह 3 है, आगे माइनस है, तो यह हमारा क्या बन जाएगा, माइनस 3, और यहां बे 12 है, 12, 15 कितना होता है, 27, 12, 15, 27, माइनस 3 करेंगे, तो कितना होगा, 24, अब यह देखे, यहां कोश्टक भी लगा है, तो पहले हम इसी को गुड़ा को solve करेंगे, ठीक है, या तो हम इसको लिखे, या तो ऐसे ही लिखे, 24, 24 के नीचे, अब यह कोश्टक है, कोश्टक को solve करेंगे, तो यह देखे, कितना हो जाएगा, 24, 3 हो जाएगा, 24, मिटा 3 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 8, अब यह 56 है, भागे कितना हो जाएगा, 8, इ में से कौन सी संख्या तीन चार और एक्स का लसब नहीं हो सकता है ठीक है लसब में क्या होता है लसब में क्या होता है मल्टिपल होता है ठीक है उस संख्या का मल्टिपल होता है लसब का फूलफाम क्या होता है लिस्ट कामन मल्टिपल वह छोटी से छोटी मल्टिपल जो तीन कटेगी और यक्स से भी कटेगी, तो हमें यहां यक्स का वाई-लू तो भी पता नहीं है, लेकिन तीन और चार से जरूर कटनी चाहिए, इन दोनों में से अगर कोई एक संक्या ऐसी हो गी जो नहीं कटेगी, वो संक्या मारी LCM कभी भी नहीं हो सकती है, देखें यहां पे दे आठारा तीन से तो कटता है लेकिन चार से नहीं कटेगा तो यहीं हमारा एंसर होगा हमसे पूछा था कि कौन यल्सीम नहीं हो सकता है तो कौन नहीं हो सकता है अठारा अठारा कभी भी यल्सीम नहीं हो सकता है क्योंकि यल्सीम होने के लिए जितने भी संख्या होती है सबसे वह कटना चाहिए तो चार से अठारा कभी नहीं कटेगा तो यह हमारा एंसर होगा आएगा कुछ नहीं नहीं कहना था पस language का language में क्या कहा था उसको अगर आप समझ गए तो एंसर दे सकते हैं देखें अब अगला question क्या आया है चाहदा का वह छोटा मुरज जित किजिए जिसे च्या आठवारास बीभाजित करने पर क्रम चार चार और दस शिस बचते हैं यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेतरीन question है यल्सियम का ठीक है ऐसे question को कैसे साल्व किया जाता है कि देखें कह रहा है कि 14 से 14 का वो क्या है मैं पहले मुल दिया है मैं इस वाले लेंग्वेश को ही पकड़के भी एंसर दे सकते हैं कहाँ हैं यहां देखें अब हम यहां पर देखें दो option में फस गये, कभी-कभी आपको क्या होगा, ऐसा टाटा दी जा रहेगा न, सिर्फ एक ही संख्या मैच करेंगी, वागी नहीं होगी, तो यहां पर देखें, अब हम इस वाले मियों को आप नहीं करेंगे, अब हम क्या चलेंगे, इस्टे basic method पर, कैसे इसको निकाला जाता है, देखें क्या-क्या, कौन-कौन सी संख्या दी गई है, देखें, दिया गया है, 6, 8, 12, 6, 8, 12, को विभाजित करने पर कम सब्सक्र, कितने कितने सेस्वाल बच्टे है, 4, 6, 10, ठीक है, देखें, इस तरीके के question में क्या होगा न, तो इनका जो य अद्ध में से 6 जाएगा ज इहां के त्सका अपहिए इसंहां कमेंजा रखे को हमेंसा याद रखिए गा संख्या और अंतर आएगा वो समान होना अब क्या करेंगे हम अब क्या चरू है कि ईसका व्यस्से रूद कि होता है कि हम हम पहले हम इनका क्या निकालेंगे 6-8 और 12 का LCM निकालेंगे 6-8 बारा का LCM क्या हो जाएगा देखे 12 और 12 निकालने का सबसे बड़े तरीका होता है कि सबसे बड़े वाले को पकड़ो और उसका multiple करते जाएए क्योंकि जो सबसे बड़ा वाला संख्या होगा LCM में वह अभी 12 का multiple चेक करते है 12 दूना 24 बारा दूना कितना हो जाएगा 24 यह 24 से अगर 8 से बहां कटाएंगे तो पूरी तरह से बड़ेगा 6 से कटाएंगे तो मारा 8 12 6 का LCM कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा इसको हम लिखेंगे 24 X plus 2 क्योंकि remainder हमेंसे हमेरा कितना रहा है 2 आ रहा है ठीक ह एकस का मान रखके चेक करेंगे एकस का मान क्या रख सकते हैं एक दो तीन यह ऐसा क्यों कर रहे है कि इसमें कहा है कि इनको छो से भाग देते हैं तो हमारा दिपेंड हिए चार बचता है आठ से भाग देते हैं तो च्छों बचता ह। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इनका LCM लेंगे, LCM का multiple check करेंगे, उसमें दो add करते हुए चलेंगे, क्योंकि वो संख्या हमें साथ 6-8-12 से तो कटते ही कटती होगी, ठीक है, तो प्रतेक स्थिति में हमारा क्या होना चाहिए, यह दो extra होना चाहिए, तो हमारा देखें, इस तर 12 से विभाज होने के लिए क्या करना होगा, देखें, यहां पर देखें, यह तो हमारा reminder बचने रहा है, तो इसका मतलब है कि यहां पर क्या हो जाएगा, minus 2 करना बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि इनका जो अंतर आ रहा है, 2 आ रहा है, minus 2, तो अब देखें, यहां पर 14 का मान हम दो रखेंगे, तो 24 दूना 48, 24 मैंसे 12 धू जाएगा, तो 43, जो की 14 से कभी भी नहीं कटेगा, थो हम दो भी नहीं रख सकते, अब 3 रख के देखेंगे, 24 तिहां कितना होता है, 72, 72 मैंसे 2 यहां 8, धातिर को किना हो जाएगा, 70, सत्र, अब यह 40 से कट रहा है, यहां से 14 स तो यहाँ पर यहाँ पर जो संख्या बनेगी वह किनी बन जायेगी 24, 52, 25-2 किना हो रहा है 70 तो हमारी संख्या कौन सी हो जाएगी वो 70 हो जाएगी, ठीक है, वो संख्या क्या हो जाएगी, 70, तो यहाँ पर हमें रखने के बाल, उपर जो मारा बनेगा, वह ही हमारा इंसर होगा, ठीक, तो यहाँ पर देखें, जो 70 है, वो संख्या क्या है, कह रहा है कि वह 14 का हुआ चोटा बूरज, याद किजिए, जिसे 6, 6, 8, 12 से विवाजित करने पर क्रम से 4, 6, 10 से बचते हैं, तो वह हुडज कौन सा होगा, वो 70 होगा, यहाँ से हम साल्व कर लिए हैं, ठीक, इस तरीके की क्या करना होता है, पहले आप समझे गया फिर से, देखें पहले क्या करना होता है, इनका अंतर निकालना होता है, अंत क्रिपल में से, उसमें से हम क्या माइनस करना पड़ेगा, जितने का यह अंतर होगा, फिर वो संख्या को हमें चेक करना होगा, वो कितने से, 14 से जरूर कटने चाहिए, तो 14 को हम नीचे रख के चेक करते हैं, तो यहाँ से हमारा संख्या निकल के आएगा, संख्या मारा यह कि एक दुकांदार को एक वस्तु 350 में बेचने पर 10% की हानी होती है तो उसे 30% का लाप् प्राब करने के लिए उस वस्तु का विक्रे मुल्ड क्या होगा देखे, इसमें आपको क्या कह रहा है, 360 में बेच रहा है तो वह देखे अगर वो 360 में बेच रहा है तो 10% की हानी हो रही है तो कितने का हो रहा है वो 90 परिस्यत का ठीक उसे किने का चाहिए 30% का लाब चाहिए हम जानते है कि CP होता है हमारा 100% अगर लाब है 30% का तो टोटल हमारा कितना हो जाएगा 130% हमें 130% कमान पूछा गया है तो यहां प बेचेगा तो उसे 30% का क्या होगा प्रॉफिट होगा आप एक लाइन में इस क्रेशन को इस क्रेशन का एंसर आप देदी है ठीक अगला क्रेशन एक आदमी एक कमीज को 4% की हानी पर 960 में बेचता है और वह एक स्वेटर को 20% के लाब पर 840 उपर में बेचता है तो उसका सुद्ध लाब या हानी याद कीजिए तो देखें क्या हो है 4% की जब हमें हानी हुई है तो वह बेचा कितने में है 96% का मान कितना है 960 तो हमें कितने की कमी हुई है 4% की तो देखें 96960 तो एक कमान कितना हो जाएगा 1% कमान हमारा हो जाएगा 10 तो 4% कमान कितना हो पर बेच रहा है तो उमारा जो 840 है 840 कितने का मान है 120 परसेंट का तो यहां पर हम अगर 100% निकाले या यहां पर हमें 20% निकाले तो हम यहां से प्राफिट चीदा निकाल लेंगे न तो देखें यह 120 परसेंट का मान 840 है तो 20% का मान क्या है यही तो प्राफिट हुआ है उसे 20% का मान की निकालेंगे तो 0 से 0 12 से 84 और 7 2 14 140 उसे यहां पर देखें 140 रूपे का क्या हुआ है लाव हुआ है और यहां पर 40 रूपे का हानी हुआ है तो हम जानते है टोटल अगर हमें total profit या लाउस निकालना है तो total हमारा प्रॉफिट हमारा एक सों छालीस है сसमसे 40 माइनस कर देंगे तो टोटल नेट प्रोफिट कितना आ जाएगा स przeci ह् तो हम यहाए देखे नबहरा किन्का prow'. क्या हुआ है हुआ है इसे प्रॉफिट हुआ है हमारा स्थ यह अफसन नंबर भी में क्या हुआ है स्थ एक मेज का मुल्य 50 रुपय है और एक कुरसी का मुल्य 40 रुपय है खरीदी गई कुरसीयों की संख्या ग्याद की दिये मेजों की संख्या का अनुपाद क्या गिए कूरसी और मेजों की संख्या का उन बाद गाद करना है Advent की संख्या कितनी है 12 है और एक मेज की कीमत कंग है 50 रुपए है तो 12 मेज की कीमत कैंड हो जाएगी 600 600 रूपी खर्च उसने मेज पर कर दिये है तो बचा हुआ कितना चवारीट सो Arts यहां टरफ है देलों, फुरल कियान नि रे मुद्य ने ला खैते हैं। कुछ युल करेति जी का का थो लुग मॲ्य के रागल के समय के क्या पूछाओ को उलिलना तो यह ृतने है। 110, 110 क्या है, कुरसी है, हमसे पूछा क्या गया है, देखिए, हमसे पूछा गया है कि खरीदी गई कुल कूरसीयों की संख्या का मेज की संख्या से अनुपात ज्याद कीजिए, मेज की संख्या से अनुपात ज्याद कीजिए, तो पहले हम किसको रखेंगे कूरसी को, ठीक है, पहले हमको रखेंगे कुर्सी को, फिर यहां पर रखेंगे मेज, मेज की संख्या कितनी थी, 12, और कुर्सी की संख्या निकाल के लाएं अभी कितना है, 110, इसको कटाएंगे तो यह कितनी बार जाएगा, यह जाएगा 55 बार में, और यह जाएगा 6 बार में, 55 और 6, 55 और 6 का र रुपए का रहा है कि एग रुपए में कुतने निबू खरीदे थी। तो ये यह इना होगा? रुपए कि पान से यह 5 क को निकव है? जब ये 60% का क्या हुआ है उसे profit हुआ है, 60% का profit हुआ है, 60% का fraction क्या बनता है, 60% का fraction बनता है, 3-5 इसको 60 बटा सव करेंगे, तो आएगा हमारा 3-5, अगर हमें 60% का profit हुआ है, मतलब वो समान 5 रुपे से बढ़ करके, कितने का हो गया है? पांच तीन आठ रुपे का तो हम कह सकते हैं कि अगर हमें समान पांच यहां पर देखें पैसा है पैसा हमेशा समान के क्या होता है व्यूतक्रमान उपाती होता है अगर पांच रुपे का समान आठ रुपे का मिल रहा है तो अगर हमें यह तो हमारा पैसे का हो गया और हमें स पहले वो इस टाइम एक इस तर्शाइम बेच रहा है तो पांच की बेलू कितनी दी गई है? और पहले कितना समान खरीदा था? एक का बेलू एक तो आठ का बेलू तो आठ का बेलू कितना हो जाएगा? आठ मतलब कह सकते हैं कि पहले वह आठ समान मतलब आठ समान वह खरीदा है उतके एक रुपए में और एक रुपए में पांच समान बेच रहा है तो इसे प्रॉफिट कितने की होगी 60% की ठीक तों हमारा जो answer हमसे पूछा गया कि एक रुपए मुझे एक रुपए मुझे कितने निवु खरीदे थे और ओर फ Means आठ में बेच रहा है ठीक हम कह सकते हैं कि पहले वह आठ नीवू खरीदा था लेखिन उतने ही पैसे में पांच नीवू बेच रहा है तो 5 कमान 5 है और टो 1 कमान 1 तो 8 कमान 8 हो जाएगा तो यहां से हमारा जो नीवू की संख्या निकल के आया गी किनी हो जाएगी 8 हो तब हम बता सकते हैं, जब समान क्या हो बराबर हो, समान बराबर करने के लिए धाए हम क्या क पर राखर? कि शाल्लीष रूपर की खरीन के रहा है, रेहा है रहा है, पर रोपर 60 रुपर क क्यों बिच रहा है, तो हम यहां पे देखें यहां पे जो पेनों की संख्या है इनको हम बराबर करते हैं बराबर कैसे करेंगे देखें इनका जो यल्स्यम होगा 8 और 6 कितना होगा 24 यहां पे अगर हम तीन से गुड़ा कर दें और यहां पे चार से गुड़ा करना पड़ेगा यहां चार से पर्सेंटेश निकालने के लिए क्या करना होता है सवसे गुड़ा करना परता है सवसे गुड़ा करने के चार्तियाई 12 और 100 बटा 3 परता है 30 सही 33 परसेंट कौन सा होगा ऑफ्याश नमबर भी 33 33% का क्या हुआ है समझ में आया यह बत किया बराबर किया पैसे का जो một Co get과 fledcle हुआ किसे सवंब्राइब सब्सेंट तो नेर decisive 30 40 को हुं लहाए। 33-33 परसंट देखे अगला Qum Va कर सकते है चेतन की सहाथ से वे कितने दिन में कर सकते है ये इन्सेप पूछा गया है इस तरीके अब बिद्शन को सॉल लिए व में और आप साँ लग में प्eme方 आप में तो आपको-को ये। आ आप को बताते हैं व मिक्सक्न को अ्गाने को पहले हैं, वो थोड़ा साम चोटा करते एं- क्योंकि इस खीनी हर Здर्योन को हम दोर आ महीं को भी works, कर रहा है कि चेतन की सहायता से मतलब a b c मतलब यहां पर a plus b और c का मतलब होए चेतन इन तीनों को मिला लिया जाए वह काम पांस दिन में पूरा हो जाएगा तो अब हमें क्या करना है काम को मानना है काम कैसे मानेंगे इनका इनका LCM क्या होगा देखे अगर 12-15 पांच का LCM लें तो क्या होगा 12-15 पांच का LCM होता है मारा 60 होता है आप लोग चेक कर लेजिएगा बड़े वाले संख्या का मल्टिपल चेक करते हैं यह जाके कहां पर मिलेंगे 60 तो देखे 12 में 60 में 12 से भाग देंगे तो यह एक चमता आजाएगी 5 B की चमता हो जाएगी 4 और इन तीनों के मिला के चमता हो जाएगी कितनी 5 से कटाएंगे तो यह 12-12 हम कह सकते हैं कि देखे A और B का जो मिला के चमता है कितना होए 9 है और टोटल मिला के चमता कितनी है 12 तो यहा पर हम C का चमता अगर निकलना चाहे तो C का चमत से काम कराएंगे तो कितने दिन में जाएगा 20 दिन में यहीं हमसे पूछा था कि चेतन जो है वह अगर अकेले उस काम को करेगा तो कितना समय लगेगा 20 दिन ठीक यह हमारा अंसर आ गया है कुछ भी नहीं था बढ़िया क्वेस्चन था देखे अब कर रहा कि 20 वेक्ति किसी कार को साड़े बारा दिन में पूरा कर सकते हैं ठीक और कर रहा कि 8 दिन बाद 8 वेक्तियों ने कार छोड़ दिया से इस कार को कितने दिन में पूरा करेगा तो देखे इसको दो तरीके से लगा सकते हैं आपको दोनों तरीका बताते हैं दोनों तरीका आप समझेंगे तो थोड़ा सा आपका दिमाग और खुलेगा ठीक है तो इसके लिए भी थोड़ा जगा बनाते हैं जगा बनाने के लिए बढ़ा करते हैं देखे कहा है कि 20 वेक काम की से 11 बच्ट किए प्लस पॉत उसके बाद 8 स्वाद छोड़व. यह कुतना काम यहाँ इस साइड हुआ है, उतना ही काम को. हम मूं और 20 से कटा सकते हैं, क्या जोग किज़िए क्या क्टा सकते हैं,pektि 20 सकती अट्टे कितना हो जाएगा 120 12 yaks, और यहां पे कितना हो जाएगा 20 को यहांपे करेंके तो 120 25 दुना कितना होता है 250 तो हम यहां से 120 को इस साइड ले आएंगे तो यहां से 120 वर माइनस करेंगे कितना बचे गा 13 130 redistích कितना है已經 12 yaks कमान कहीं हमारा kalkulation में गलती हुआ है क्या देख लिए एक बार 80 16 जाएगा यहां यहां यह हो साट तो हम यहां से 160 एकाट माइनस करेंगे तो हमारा इंसर कितना निकल कि आएगा यहां पर देखिए जीरो 15 में से 6 जाएगा तो 9 और यहां पर 1 में से 1 जाएगा 0 यहां पर देखिए यहां पर तो हमारा किन्ना बन रहा था 12 यक्स ठीक 12 यक्स बन रहा था तो 12 यक्स बराबर कितना हो जाएगा नब्बे बटा बार च्छा से कट आते हैं च्छा दूनी बार और यहां पर यह चाहेगा किन्नी बार में 15 बार में मतलब 15 बटा 2 15 बटा 2 को क्या लिख सकते हैं प्यक्त बटा करें हैं 7,000-5 दिन को काम करें तो यह काम पूरा हो जाएगा तो तो देखें इसको एक तरीके से और लगा सकते हैं तो आपको लाजिक से समझते हैं, तो आपको लाजिक भी पता है, आपको आप Slowix को आपको किस्टैंपोन को अंसी को उस्टैनी से लें be हम कही रहा है कि 20 benefits लगातार कार करते हैं, और 24 andare क्या है, कि वह हैं चुर्ट स extend to साड़े चार दिन में 20 आजमी काम करते ना जितना 20 आजमी साड़े चार दिन में काम करते इसी काम को हमें कितने आजमी से कराना है 12 आजमी से यह साड़े चार दिन का ही काम बचा है उसी को हमें 12 आदमी बचे हुए 12 आदमी से काम कराना है क्योंकि अगर 20 आदमी लगातार काम करते तो बचे वह बारा काम पूरा होंता है इसी काम को कौन कर रहा है। इसी काम को जो बचा वुखे-वारा आघमी है वह कर रहे है। यहग्स थीर्ष काम करवाएंगे तो की काम पूरा हो जाए गाThen तो में यही यक्स का मान निकालना था, यक्स का मान निकालना था, तो देखे, पैताल, 4-5 में 20 का गुड़ा करेंगे, तो हमारा हो जाएगा 90, और यह बारा का भाग होगा, 90 बटे-बारा, यहां से कटाएंगे, तो 12-7-84, और 6-12 का मान होता है, 5-7-5 दिन, इस लॉजिक से भी question को जगा सकते हैं, अगर आपको थोड़ा यह logic समझ में आया होगा, तो आप एकदम बहतरीन तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, देखे, अगला question, अगला question कहा है कि प्रथम 8 विसम प्राकृतिक संख्याओं का मान दिगात कीजिए, पढ़िया question है, थोड़ा language से खिला है, बागी है, बहुत easy, विसम प्राकृति संख्याओं पहले तो देखे इसमें 2-3 चीजट एक साथ पूछा ली गई है, examiner 2-3 चीजट आपसे एक साथ पूछ लिया गया है, तो क्या-क्या पूछा है पहले तो वो पूछा है कि प्राकृतिक संख्या, आप प्राकृतिक संख् होती है प्राक्ति संख्या हमारी एक से चालू होती है और क्या कहा है कि विशम संख्या ठीक है तो विशम संख्या क्या होती है आप जाते है विशम संख्या होती है जो दो से नहीं कटती है वो संख्या है विशम होती है जिदी सिरी बात ठीक तो हमारा जो विशम संख्या प्र फिर उसके बाद 13 उसके बाद देखें यहां पर नहीं दिख रहा होगा तो फिर से नीचे से लिखते हैं देखें यहां पर एक तीन पाँच साथ नव ग्यारह तेरह और पंदरह किने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ उन्दरह तक हो गए है अब हमें पूछा है इनका आउसद मादे का मतलब होता है आउसद ठीक मादे का मतलब होता है आउसद देखें आप कई तरीके से आउसद निकाल सकते हैं ठीक है यहां पर हमें क्या है इनका जो अंतर है वो क्या है समान है यहां भी दो कांतर यहां भी दो कांतर यहां भी दो कांतर जब भी आउ पहली संख्या कितनी है? एक है और लास संख्या कितनी है? 15 है और बटे 2, कितना हो जाएगा? 15, 16, 16 बटा 2, बराबर कितना होता है? 8, तो इनका जो माध्य होगा, वो कितना हो जाएगा? 8 हो जाएगा, जो कि आप्षान नमबर बीए है, ठीक है, देखे बढ़ियां तो आपको यह सब ध्यान रखना है, अगली क्योंट देखें, अगला क्योंट नमारा क्या है, कि 40 छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का माध्य अर्जट है, बाद में यह पाया गया कि 25 को गलती से 45 पढ़ लिया गया है, सही माध्यात की जिए, देखें क्या होता है, कि अगर देखें, इसका जो बेसी नियन तो है, वो इस तरीके से लगा सकते हैं, आपको दो तरीका समझाते हैं, तो अच्छे से समझने आएगा, हम अगर निकालना चाहें, तो देखें, 40 बुड़े 68 करेंगे, तो हमारा कुछ एंसर आएगा, कितना आएगा, 0, 4, 8, 32, 4, 24, 24 27 हम writes, 27, 20 चाहें घहां, ठीक अगरी बार क्या कहा है, कि लेकिन 25 की अस्थान पर हमें 45 पर लिया गया है, मतलब कितना एक्स्रा पर लिया गया है, जितना भी हमारा ये ऐसर आयए है, उससे 20 चाहें, 27 निकल के आएगा, तो 272 मेसे अगर हम 20 को मैनेस करेंगे, तो कितना आए चार चंग के 24 ठीक है यह 4 चंग 24 बचा यहां पर 3 मतलब 30 बचाएगा है 4 सते 28 फिर बचा है 2 4 25 पर शर्षट रस्वलो 5 इनका इनका जो रियल आउसत कितना हो जाएगा सर्षट रस्वलो 5 हो जाएगा ठीक आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं बाकि एक तरीका से और लगा सकते हैं वो कैसे हम जानते हैं देखें आउसत तो हमारा 40 था चालिस चात्रों का जो आउसत था हमारा कितना था 68 था ठीक 68 था लेकिन कहा है कि पचीश के अस्थान पर 45 पढ़ा गया है अगर पचीश के अस्थान पर 45 पढ़ा गया है तो कितना एक्स्टा लिया गया है 20 एक्स्टा लिया गया है तो यह 20 है हुए सब में बटा होगा 20 जो है वो 450 लोगों में बटा होगा चालीस लोगों में अगर बाटा गया होगा तों कितना कितना extra मिला होगा एक लोगropichen Hai seems 65 जागा हागा ठीक अगर यही ेस्टा को हटदे तो हमारा real value कि प्रेट होगा말ँ कि अठा कि यह से समझेंगे तो बहुती आसानी से इस क्योशन को लगा लेगे आपको हम प्रियार्टी देंगे इस तरीके क्योशन के लिए ये वाला रूल फालो करिएगा क्या है कि 40 विद्यार्थों का जो गलत वाला आउसत है वो 68 है लेकिन रियल वाला क्या होना चाहिए 25 के अस्थान प पांच मतलब एक लोग को 10.05 एक्स्टा दिया गा है तो हम कह सकते हैं कि 80 में से 10.05 को माइनस करेंगे तो 60.5 आएगा तो जो कि हमारा आंसर क्या होगा दी इस तरीके से भी क्योश्चन को साल्व करिएगा अगला क्योश्चन देखें क्या आया है अगला क्योश्चन दिया एक 200 मीटर लंबी रेल गाड़ी एक विदूती खंबे को 8 सेकेंड में पार करती है यदि वह एक प्लेटफार्म को पार करने में 20 सेकेंड लगाती है तो प्लेटफार्म की लंबाई या ठीक मतलब वो देखें क्या होता है पहले आप जान लीजे कि चाल बराबर क्या होता ह है चाल बराबर होता है दूरी बटा समय ठीक है चाल बराबर क्या होता है दूरी बटा समय एक रेल गाड़ी जब किसी खंबे को पार करती है तो वह कितनी दूरी तय करती है वह अपनी लंबाई के बराबर की दूरी तय करती है यह बात को जल समझेगा ठीक उसके बाद क्य क्या कहा है कि एक प्लेटफार्म को पार करेगी जब प्लेटफार्म को पार करती है तो वह अपनी लंबाई प्लस प्लेटफार्म की लंबाई दोनों की लंबाई को जो उर्दर के पार करती है ठीक तो वहाँ पर जो डिस्टेंस होगा दोनों का जुड़ जाएगा तो हमें यहाँ पर चाल निकालना है तो चाल निकालने के लिए क्या होता है कि देखें 250 मीटर को टे करने में उसे 8 सेकंड का समय लगा है हमें सीधा सीधा प्लेट फाम की लंबाई घ्यांस करनी है तो हम जानते है कि चाल समान है रेल गाड़ी की चाल तो हमेशा समान है जब ठेट फाम को पार कर रही है तब वही चाल है जब खंबे कर रही हैं तो तब भी वही चाल है तो आप सब्समा चाल हमारी समान है तो कह सकते हैं कि चाल बराबर क्या होता है दूरी बटा समय ठीक तो चाल समान है तो हम कह सकते हैं कि दोनों कंडिशन में चाल समान है तो हम कह सकते हैं डिस्टेंस क्योंकि जब वह खंबे को पार करेगी तो अपनी लंबाई को पार करेगी और जब वह प्लेटफार्म को पार करेगी तो डीवन प्लस प्लेटफार्म को लिख देते हैं P या इसी हम D2 लिख देते हैं समझेगा D1 प्लस D2 पहली लंबाई बटे दूसरी लंबाई मलग दूरी का नुपात क्या हो जाएगा समय का क्या होता है ये समय के क्या है डारेक्ट नुपाती है आप लोग थोड़ा सा इसको समझना है अच्छे से हम बढ़ियां समझाते हैं देखें चाल बराबर क्या होता है चाल बराबर होता है दूरी बटा दूरी बटा समय मतलब स्पीड बराबर होता है distance upon time distance upon time कितना होता है time तो अगर हम यहाँ पर देखे distance और time का अनुपाद अगर यहाँ पर d1 बटे d1 बड़ापर हो जाएगा d2 बटे d2 क्योंकि यहाँ पर क्या है चाल को चाल समान है दोनों condition में चाल क्या है समान है तो हम यहाँ पर देखे अब यहाँ पर क्या रखेंगे d1 के स्थान पर क्या रखेंगे पहले तो हम पहले पार क्या कर रहे है पहले हम कर रहे है रेल गारी की लंबाई तो रेल गारी की लंबाई क्या हो जाएगी d1 अपाँ d1 का मान कितना है 250 और d1 का मान कितना है आठ ठीक है इसके बराबर क्या हो जाएगा D2 अब यह D2 का मान हमें निकालना है क्योंकि हमें प्लेटफार्म की लंबाई नहीं दी गई है यहां डीटू में कौन को सामिल होगा जब जानते हैं जब भी प्लेटफार्म को पार करती है तो वह train की अपनी लंबाई और प्लेट लेकिन यह प्लेटफार्म की लंबाही नहीं है यह प्लेटफार्म की लंबाही प्लस ट्रेण की लंबाही दोनों इसमें है तो हमसे पूछा है platform की लंबाई तो 625 में 200 को क्या करें माइनस करेंगे हमें क्या निग gepलेगा platform की लंबाईи तो 625 में 250 को कर दो कर देखते हैं यहां पर देखें 5 पांच जाएगा तो सात बचेगा और यहां 5 में 2 जाएगा तो 375 यह हमारी क्या निगल के आएगी platform की आपको नहीं समझ में आया होगा तो हम आपको इसी question को समझाते हैं बढ़ियां से basic method से भी समझेगा कि देखिए कहा था कि 8 second में वो 250 meter की खंबा है उसे पार कर रहा है और क्या कह रहा है कि 20 second में एक platform को पार कर रहा है प्लेट फार्म प्लस क्रेंट की लंबाई तो देखिए अब हमें यहां पर अभी आपको बताएं थे कि d1 upon t1 बराबर क्या होगा d2 upon t2 होगा क्योंकि दोनों condition में चाल क्या है समान है तो d1 कमान हमें रखेंगे कितना 250 बटे t1 कमान कितना है आठ second बराबर हमें d2 कमान रखना है d2 को हम रख सकते है क्या d2 को हम रख सकते है r plus p r कमान क्या है r कमान 250 250 प्लस p यह हमारा plate farm का लंबाई है और इसके बटे कि इस लंबाई को पार खनने के लिए उसे 20 सेकंड लगते है अब यहां से कटाई है चार दुनी आठ चार पंचे 20 दो से कटेगा एक सो पचीस तो यहां से पांच का गुड़ा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 600 पचीस बराबर हो जाएगा 250 प्लस प्लस प्लेटफार्म ठीक है अब प्लेटफार्म की लंबाई निकालना चाहिए तो 625 माइनस यह प्लस है इस तरफ आजाएगा तो कितना हो जाएगा 250 इसको माइनस करेंगे किना आजाएगा 375 ठीक आपको बस ये रेशियो पता होना चाहिए कि अगर हमारा जो डिस्टेंस बराबर होगा तो आजाएगा रीषियो काम करेगा अगला क्यक्क कहा है कि दो ट्रेनों को समान हैं वो विपरीद दिसाओं में चल रही है वो भि समान से यह दिलंबाई उनकी 120 मीटर और 140 मीटर है एक टेल की चाल ज्यात किजिए। देखें जब भी आप कोई एक ट्रें इसा में चलती है तो उनका जो ठाल होता है जूड़ जाता है। उनका जो अंतर होता है वह उनका relative speed होता है, तो इस condition में देखिये, कि एक train इधर से चल रही है और एक train इधर चल रही है भी परीद दिसान से चल रही है, तो वहाँ जो चालों का योग होगा वो जुड़ जाएगा, और हमें दिया गया एक इनका जो चाल है इवह समान तो हम कह सकते हैं की two yes two yes अगर हim अगर train की चाल को हम yes मानने तो वेंतका दोनों का कितना हो जाईगा two yes हो जाएगा चाल बराबर का होता है दूरी बटा समय तो चाल तो हमारा यह हो गया है दूरी कितना हो जाएगा दोनों का दूरी एड हो जाएगी, दोनों की दूरी एड हो जाएगी, 140 और 120, कितना हो जाएगा 260, इस 260 को पार करने, मुझे कितना समय लग रहे हैं, 10 सेकेंड, तो हम कह सकते हैं कि, जो इनकी चाल हो जाएगी, 26 मीटर प्रती सेकेंड हो जाएगी, यह दोनों की एड होने के बाद, हमसे पूछा है कि, एक की, तो हम दो से कटा देंगे, दो से कटाएगे तो 13, तो yes की स्पीड क्या हो जाएगी, 13, मतलब जो ट्रेन की चाल हो जाएगी, 13 मीटर प्रती सेकेंड, 13 मीटर प्रती सेकेंड, जो कि आफसा नमबर A सही होगा, ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला question कहा है कि, यदि केवल बिकरणों के माप दिये गए हो, तो इन में से किस चतुरभुज का नियमार किया जा सकता है, देखें, चतुरभुज का theory से लिए है question, थोड़ा साल logic है समझने के लिए, आप क चतुरभुज, तो देखें, इस condition में हम क्या क्या कर सकते हैं, किसी भी आयत का, अगर हमें बिकरण पता चल जाए, बिकरण पता चल जाए, तो हम आयत की भुजा निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन अगर हमें किसी भी चतुरभुज के, जिसके भुजा बराब होती है आपस में बराबर होती है तो यहां भी अगर हमें विकड़ पता चल जाए दोनों विकड़ अगर हमें पता चल जाए तो उससे हम क्या निकाल सकते हैं चतुर भूज का निर्माल कर सकते हैं क्योंकि हमें भूजा प्राफ्ट होगी चतुर भूज को निर्माल करने के ल एक और तीन, एक और तीन कौन सा है, आफसा नमबर A, आफसा नमबर A में जो है, वही सही होगा, यह देखिए, चतुर भूज के ठीरी से question था, लेंग्विज से खेला है, लेंग्विज कहा है कि यदि केवाल हमें क्या पता हो, बिकड़ पता हो, अगर उनके दोनों बिकड़ होगा, तो यह हमारा यक्स हो जाएगा, यहां से एगर वाई वाई होगा, तो यह हमारा वाई और यह वाई होगा, पाइथागोरस प्रमें से हमें यह भूजा ग्याद हो जाएगी, यहां भी हमें पाइथागोरस प्रमें से यह वाली भूजा हमें प्रात हो जाएगी, तो कोडी शटकोड की परीधी बहत्तर स्विमी है तो इसका छेथफल ग्याद कीजिए एकदम बढ़िया क्वेस्चन है आप लोग सोड़ा सा समझेगा सम्भूज कोडी शटकोड इसका कहने का मतलब यह इसका फिगर कैसे बनेगा देखे इसका फिगर देखते हैं यहां पे चलिए हम बनाते हैं इसमें नहीं है देखें च्छा बुजा वाला सम्भूज बनाना है हमें च्छा बुजा वाला सम्भूज कैसे बनता है दखिए एक दो तीन चार पांच छे भुजा हो गई है ठीक है और जो खष्टबुज बनते हैं यह देखें ऐसे बनते है खश टरबू जो बनता है , वो छ श सम्भाहु यह चश सम्भाहु यह gefश होते हैं में जितने भी तृबू बनते हैं और शारे तृबूज क्या होते हैंrockाश है , और किकनर बढ़ शर्ट buscar बनते है में एपस में वे इन चेख है फ्हूरता है तो अगर ये पूरा 72 है और कितने भाग है ये 72 है और भूजा कितनी है 6 है भाग देंगे तो एक कमान निकल के आएगा कितना आएगा एक कमान 12 आएगा तो यहां से ये 12 है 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 और ये 12 है हम जानते हैं कि इसमें एक जो त्रभूज बन रहा है यह सम्भाहू त्रीँज थे इस सभी भुजा क्या होती है बराबर होती है एक त्रीआ च्छतफल निकाल के 6 सी गुटा कर देंगे तो पूरे खुष्ट भुज के चिटफल हमें प्राप्ट हो जाएगा ठीक तो में खुर्ट थे त्रीआ का च्छतफल क्या होता है 36 करड़ी में तीन आएगा लेकिन हमसे पूछा है कि पूरे खष्ट्रभूज का चितफल तो कितने त्रभूज है ऐसे ऐसे 6 त्रभूज है तो हमें 6 से क्या करना पड़ेगा गुड़ा करेंगे देखे कहीं पर हमें गुड़ा गलती में गलती हुएगा गुड़ा हमने गलती कर दिया है 36 में 6 का गुड़ा करेंगे तो हमारा 216 आएगा 216 करड़ी में 3 यह हमारा खष्ट्रभूज के चितफल हो जाएगा 216 करड़ी में 3 कौन सा है अप्शन अप्शन नमबर B ठीक देखे इसमें क्या करना था कि पहले आपको क्या लेंग्वेज खिलाए सम्भूज कोडी 16 कोड़ी इसका मतलब है कि कोई एक सम्भूज है जिसकी 6 भूजाएं है ठीक है तो च्छे बूजाओं वाला सम्भूज है और हमें क्या दिया गया था परीदी दिया गया था परीदी कितना है सम भाहू तरभूज से मिल करके यह है एक सटकोड आकृती बनी है इस आकृती में कितने त्रभूज है शह त्रभूज है वह भी सम भाहू तो एक उनकी भुजा क्या है भुजा जिसकी है 12 अगला क्योशन दिया है कि प्रफम भाज संख्याओं का माधियात विए अब देखे थोड़ा सा आपको नमबर सिस्टम में अभाज अभाज जिस्टम में आपको अभाद संख्याएं होती हैं, अभाद संख्याएं कौन सी होती हैं, वे अभाद संख्याएं उन्हें करते हैं, जो अपने और एक के अलामा, सोयम के अलामा किसी से भी नहीं करती हैं, उन्हें अभाद संख्याएं करते हैं, तो अभाद संख्याएं कौन कौन सी होती हैं, प्रत्थम 6 हमसे 6 पूछा था एक, दो, तीन, चार, पांच, हमें 6 हैं प्रात ही हैं। इनका माध्य निकलना है, माध्य ब़राबर आप लोग जानते हैं क्या होता है। आकडो का योग बटे, आकडो की संख्या या टोटल योग बटे उनकी संख्या तुम देखे यहां पर हम योग करते हैं तीन, दो, पांच, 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 दस 10, और 10, 7, 17, 17, ज़टना होता है 28, 28, 13 कोता होता है 31, 10, 41, कितना हो जाएगा 41 और टोटल संख्याएं कितनी है 6 है तो हमारा जो माद होगा 41 बटा 6 देखिए 41 बटा 6 कोई है आफसा नमबर C 41 बटा 6 तो प्रथम 6 अबाज संख्याओं का माद क्या होगा 41 बटा 6 ठीक है अगला क्यों देखे हमारा यहीं सिंखला खतम होती है क्योस्टन की 20 कोश्चन अमारे लिए थे आप लोगों के लिए 20 क्यों की प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं तो आज आसा करते हैं आप लोग को यह सारे क्योंशन देख करके अच्छे लगे होंगे और आपकी तैयारी को प्रिदम नेक्स्ट लेकर चले जाएंगी ठीक और हमारे यूटूब चैनल के साथ जूले रहे इस पर बहुत सारी क्लासे साथ को अलवाग सभी मैद के हमं मुद्ध औि रहे हैं खिर जो कि ऑ दो आपके एक्जाम को पर सारे Watts को अटेंड करिए और अपनी तयारी को मजबूत बनाएए थीक हैं और आजान साथ है अगले बिन धन्हाँ बाषत